तो आप सब कैसे हो? आज class 9th का चैप्टर नंबर 8 जिसका नाम है चतुर्भुज, इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों Quadrilateral, इसका exercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर 2 को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन बच्चों दर्शाइए कि वर्ग के विकर्ण बराबर है। बच्चों सिद्ध करना है कि जो वर्ग का जो विकर्ण क्या है बराबर है और साथ साथ परस्पर समकोण पे क्या करती है, समद्विभाजित करती है। समद्विभाजित का मतलब होता है बराबर भागों में क्या करती है, विभाजित करती है। क्या करना, प्रूफ करना। तो पहले क्या करते हैं बच्चों, जब भी प्रूफ का क्वेश्चन आएगा तो आपको गिवन पार्ट को लिखना है, उसका जो जो प्रूफ करने के लिए बोलेगा बारी बारी से क्या करेंगे, सभी को प्रूफ करेंगे। बच्चों एक वर्ग है, उसके बाद क्या करना, उसको विकर्ण को बराबर करना है, साथ साथ जो विकर्ण आपस में क्या कर रहा है 90 डिग्री पे कट कर रहा था, साथ साथ क्या होता है समद्विभाजित भी कर रहा है। तो पहले क्या बनाएंगे बच्चों, एक वर्ग बनाएंगे। क्या बनाएंगे, एक वर्ग बनाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, बारी बारी से जो चीज बोला प्रूफ करने के लिए उसको क्या करेंगे हम लोग प्रूफ करेंगे। तो मान लेते हैं बच्चों एक चतुर्भुज है, ए, ए है, ई क्या है, बी है और सी है, क्या है, डी है। पहला पार्ट में बच्चों विकर्ण को क्या करना, प्रूफ करना कि जो दोनों विकर्ण क्या है बच्चों आपस में बराबर है। तो पहले क्या करेंगे, गिवन पार्ट को लिखेंगे। क्या करेंगे बच्चों, गिवन पार्ट को लिखेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे ए बी सी डी क्या है, एक वर्ग है। क्या बच्चों, एक वर्ग है। तो वर्ग में ध्यान रखना कि सभी साइड बराबर होता है, वर्ग का सभी साइड बराबर होता है, साथ साथ जो सभी एंगल क्या होता है 90 डिग्री होता है। तो यहाँ लिखेंगे ए बी इक्वल में बी सी और इक्वल में हो जाएगा बच्चों सी डी और इक्वल में क्या है डी ए। वर्ग का प्रॉपर्टीज होता है, आपको क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। स्क्वायर का जो सभी साइड होता है क्या होता है, बराबर होता है और साथ साथ सभी एंगल क्या होता है 90 डिग्री होता है। इस बात को क्या करना पड़ेगा, आपको याद करना पड़ेगा और इस कंसेप्ट को क्या करेंगे प्रूफ में, सभी एंगल क्या होता है बराबर होता है। तो लिख सकते हैं angle A, angle B, angle C और एंगल डी जो होगा वो 90 डिग्री के बराबर होगा। ये क्या करना बच्चों, दिया हुआ है क्योंकि वर्ग है, वर्ग का चारों साइड बराबर होता है, साथ साथ क्या होता है सभी एंगल बराबर होता है। तो सिद्ध करने वाले पार्ट को बारी बारी से लिखेंगे। पहला जो सिद्ध करना बच्चों विकर्ण बराबर है। पहला जो सिद्ध करना इसमें क्या है, विकर्ण बराबर है। तो विकर्ण क्या बच्चों, पहला विकर्ण ए सी है तो लिखेंगे ए सी इक्वल में दूसरा, पहला विकर्ण तो ए सी है, दूसरा विकर्ण क्या मान लिए बच्चों, बी डी मान लिए। उसके साथ साथ मान लेते हैं कि जो विकर्ण है ओ पे कट कर रहा है, तो इसमें प्रूफ करना बच्चों जो एंगल है वो क्या है, एंगल 90 डिग्री, सभी एंगल क्या है 90 डिग्री है, सभी एंगल क्या है 90 डिग्री है और साथ साथ क्या करती है समद्विभाजित करती है। इसमें बोला हुआ कि साथ साथ जो विकर्ण होता है कट करता है, कट करने के बाद क्या होता है बच्चों वह समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित का मतलब होता है जितना ऊपर होगा उतना ही क्या होगा नीचे होगा, जितना ऊपर होगा उतना ही क्या होगा नीचे होगा। ये तो फर्स्ट पार्ट में प्रूफ करना बच्चों। सेकेंड पार्ट में बोल सकते हो जो प्रूफ करना हुआ क्या है समद्विभाजित है, तो ओ सी इक्वल में क्या प्रूफ करना पड़ेगा ओ ए, और साथ साथ ओ डी इक्वल में क्या प्रूफ करना है ओ ए प्रूफ करना है। और साथ साथ जो तीसरे पार्ट में बच्चों जो विकर्ण है वो 90 डिग्री पे क्या कर रहा है कट कर रहा है। तो मान लेते हैं कि एंगल 1 है, इस एंगल 2 है, एंगल क्या है 3 है और एंगल क्या है 4 है। तो यहाँ पे जो प्रूफ करना बच्चों एंगल 1 नेमिंग कर दिए 1 2 3 4, तो एंगल 1 एंगल 2 और एंगल 3 और एंगल 4 क्या 90 डिग्री क्या करना प्रूफ करना। तो बेसिकली बच्चों इसमें तीन पार्ट क्या करना है प्रूफ करना है।
तो हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों पहला प्रूफ। पहला प्रूफ में क्या करना बच्चों, विकर्ण को क्या करना, बराबर प्रूफ करना। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, प्रमाण इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों इसको क्या, प्रूफ। तो इसमें दो त्रिभुज को यूज करेंगे, त्रिभुज के नेमिंग कर देते हैं बच्चों। पहला त्रिभुज का ए बी सी और दू-, दूसरा त्रिभुज यूज करेंगे बी ए डी, कलर कर देते हैं। पहला जो त्रिभुज लेंगे बच्चों ए बी सी एक राइट एंगल, और दूसरा लेंगे बच्चों बी ए डी, इसको डॉटेड से कर देते हैं। दोनों त्रिभुज को क्या करेंगे, प्रूफ करेंगे। तो पहला त्रिभुज का नाम है ए बी सी, एक राइट एंगल बन रहा है, और दूसरा जो राइट एंगल बन रहा है बच्चों बी ए डी, दोनों राइट एंगल को क्या करेंगे, सर्वांगसम प्रूफ करेंगे। तो पहला का नाम है ए बी सी, क्या नाम है बच्चों, ए बी सी, दूसरा का नाम है बी ए डी। तो लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी और दूसरा जो त्रिभुज का नाम है बच्चों वह नाम है क्या, बी ए डी, क्या है, बी ए डी। अब बताते हैं बच्चों इसमें ए बी क्या है, कॉमन है, दिखा देते हैं कलरिंग जो किए हुए ए बी सी कलर यहाँ पे हुआ बच्चों, दूसरा क्या ए बी डी, जिसमें ए बी क्या बच्चों कॉमन है, ए बी क्या है कॉमन है, तो यहाँ लिखेंगे कॉमन है। कॉमन को हिंदी में बोलते हैं बच्चों उभयनिष्ठ। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं ए बी यहाँ पे है, ए बी क्या है यहाँ पे है, तो दोनों में क्या है कॉमन है। कॉमन को बोलते हैं बच्चों क्या, हिंदी में बोलते हैं उभयनिष्ठ और इंग्लिश में बोलते हैं कॉमन। तो यहाँ पे लिख देते हैं उभयनिष्ठ, उभयनिष्ठ। और हम लोग पढ़े थे वो वर्ग का जो सभी साइड क्या होता है बच्चों बराबर होता है। तो दिखा देते हैं इसमें कौन सा साइड आ रहा है बच्चों, बी सी आ रहा है, और इसमें कौन सा साइड आ रहा है, ए डी आ रहा है। दोनों क्या होगा बराबर होगा, क्योंकि वर्ग का सभी साइड क्या होता है बराबर होता है। तो इसमें हो जाएगा बच्चों बी सी और इसमें क्या हो जाएगा ए डी जो बराबर होगा। तो लिखेंगे इस बात को, यहाँ पे हो जाएगा बच्चों बी सी और यहाँ पे हो जाएगा बच्चों ए डी, लिख देंगे क्या है ए बी सी डी क्या है एक वर्ग है, ए बी सी डी एक क्या है वर्ग है। और वर्ग का ध्यान रखना बच्चों सभी जो साइड होता है क्या होता है बराबर होता है। और तीसरा इसमें सभी जो एंगल क्या होता है बच्चों 90 डिग्री होता है। तो यहाँ पे जो एंगल क्या है बी पे 90 डिग्री बन रहा है, इस पूरे त्रिभुज में बच्चों जो बी है वो बी पे क्या है 90 बन रहा है, और इस वाले में बच्चों जो त्रिभुज है उसमें ए पे क्या है 90 बन रहा है। तो इस वाले में ए बी सी में बच्चों बी पे राइट एंगल बन रहा है, जबकि बी ए डी में ए पे क्या है 90 डिग्री बन रहा है। तो ए बी सी में जो 90 बन रहा है बच्चों किस पे बनना है, बी पर बन रहा है, किस पे बनना है, ए बी सी में एंगल जो बी पे बनना है और इसमें क्या बनना है बच्चों ए पे बनना है। तो यहाँ पे लिखेंगे एंगल बी इक्वल में एंगल ए इक्वल में 90 डिग्री। अब यहाँ पे क्या कर दिया, तीन चीज प्रूफ कर दिए तो दो, दोनों त्रिभुज क्या हो गया सर्वांगसम हो गया। तो लिखेंगे इस बात को बच्चों, पहले त्रिभुज क्या है त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम हो गया बी ए डी। अब यहाँ पे क्या क्या प्रूफ किया बच्चों, किसी एक त्रिभुज में आपको क्या करना, मूव करना। पहला हम लोग साइड प्रूफ किए, फिर एंगल प्रूफ किए, फिर साइड प्रूफ किए। तो ये हो गया बच्चों, पहले क्या प्रूफ किए, साइड, फिर क्या प्रूफ किए, एंगल। लगातार आपको क्या करना है, किसी भी त्रिभुज में मूव करना है। तो पहला साइड, फिर एंगल, फिर साइड। कोई बच्चा इस त्रिभुज में मूव करेगा तो पहला साइड, फिर एंगल, फिर क्या होगा, साइड। तो त्रिभुज सर्वांगसम हुआ किसके अकॉर्डिंग बच्चों, साइड एंगल साइड के। यहाँ पे आरएचएस बच्चों यूज नहीं हो पाएगा, क्योंकि आरएचएस में क्या होता है, 90 डिग्री के सामने जो साइड होता है उसको भी क्या करते हैं, कंसीडर करते हैं। जबकि इसमें क्या हुआ, 90 डिग्री के सामने वाला साइड क्या किए, प्रूफ नहीं किए, इसीलिए यहाँ पे आरएचएस यूज नहीं करेंगे। क्योंकि बहुत सारा बच्चा सोचेगा कि 90 डिग्री या दो साइड है तो क्या यूज होगा, इसमें आरएचएस होगा। आरएचएस में आपको ध्यान रखना 90 डिग्री के सामने वाला जो विकर्ण होता है, जो कर्ण जिसको बोलते हैं या विकर्ण जो भी बोलना है, वह बराबर होना चाहिए, जबकि इसमें क्या है, बराबर नहीं किए, इसीलिए इसमें आरएचएस यूज नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे जो सर्वांगसम होगा बच्चों साइड एंगल साइड से होगा। तो यहाँ पे लिखेंगे बाई साइड एंगल साइड और सीपीसीटी से दोनों विकर्ण क्या हो जाएगा बच्चों, बराबर हो जाएगा। पहला जो विकर्ण है बच्चों इसमें एसी है और इसमें क्या बच्चों बीडी है, तो लिखेंगे बीडी और यहाँ पे बता देंगे बाई सीपीसीटी, बाई सीपीसीटी। तो पहला पार्ट बच्चों प्रूफ हो गया। सीपीसीटी का फुल फॉर्म याद करना है, corresponding parts of congruent triangle. दूसरा में जो प्रूफ करना बच्चों वह क्या करना, जो विकर्ण जो आपस में जो कट करा उसको ऊपर वाला नीचे वाला जो पार्ट क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। अब जो प्रूफ करना बच्चों, जो सेकेंड पार्ट में दिखा देते हैं, सेकेंड पार्ट में क्या प्रूफ करना है। सेकेंड पार्ट में बच्चों जो प्रूफ करना, जो विकर्ण जो कटिंग हुआ उसको ऊपर वाला साइड, मतलब ऊपर वाला क्या है ओ सी या नीचे वाला साइड क्या है ओ ए, उसी तरीके से ऊपर वाला साइड क्या है ओ डी या नीचे वाला साइड क्या है ओ बी, क्या करना है, प्रूफ करना है बच्चों। इसको सेकेंड पार्ट में जो प्रूफ करना है, जहाँ पे विकर्ण जो कट किया उसको ऊपर वाला नीचे वाला साइड क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, इसको ऊपर वाला नीचे वाला साइड क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। इसके लिए क्या करेंगे बच्चों, दो त्रिभुज कुछ करेंगे, पहला सी ओ डी ऊपर वाले और साथ साथ क्या करेंगे बच्चों, नीचे वाला त्रिभुज को क्या करेंगे, सर्वांगसम प्रूफ करेंगे। ऊपर वाला त्रिभुज का नाम है सी ओ डी, तो लिखेंगे त्रिभुज सी ओ डी और इसमें जो त्रिभुज है बच्चों उसका नाम है ए ओ बी, क्या नाम है ए ओ बी, तो लिखेंगे ए ओ बी। पहला क्या हो जाएगा बच्चों, साइड क्या है, वर्ग है तो सभी साइड क्या होगा, बराबर होगा। तो ऊपर वाले में जो साइड है उसका नाम बच्चों सी डी है और नीचे वाला जो त्रिभुज की है उसका साइड क्या है ए बी है। तो यहाँ पे लिख देंगे सी डी और इक्वल में क्या हो जाएगा ए बी। यहाँ पे रीजन लिख देंगे क्योंकि ए बी सी डी क्या बच्चों एक स्क्वायर है, एक वर्ग है, ए बी सी डी एक वर्ग है और वर्ग का सभी साइड क्या होता है, बराबर होता है, इसीलिए क्या हो जाएगा दोनों बराबर हो जाएगा क्योंकि ए बी सी डी क्या एक स्क्वायर है। दूसरा जो इसमें दूसरा इसमें बच्चों एक आंतर अंतर कौन सा बराबर होगा, ये कोण और ये कोण क्या होगा बराबर होगा, क्योंकि हम लोग पढ़े के जो दो लाइन अगर समांतर होता है ध्यान रखना कि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल क्या होता है बराबर होता है। तो यहाँ का बच्चों लेफ्ट और यहाँ का राइट क्या होगा बराबर होगा। इस कोण को बोलेंगे ओ ए बी, क्या बोलेंगे ओ ए बी, और इसको बोलेंगे बच्चों ओ सी डी, तो लिख देंगे ओ सी डी और इस वाले कोण को बोलेंगे ओ ए बी, तो लिखेंगे ओ ए बी रीजन लिखेंगे बच्चों एकांतर अंतःकोण, इंग्लिश में बोलेंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, एकांतर अंतःकोण। और फिर से रिपीट करते कैसे यूज किया बच्चों, इस कोण को यूज किया है, जो विकर्ण जो कट करा है इसके क्या लेफ्ट में इसके राइट का एंगल क्या होगा, बराबर होगा। इस कोण को लिखे बच्चों ओ सी डी और इस कोण को लिखे ओ ए बी। उसी तरीके से बच्चों O D C, O D C और इस कोण का नाम बच्चों O B A, O B A. Reason क्या लिखेंगे, सेम लिखेंगे एकांतर अंतःकोण और इंग्लिश में बोलते हैं बच्चों अल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो अब दोनों त्रिभुज तीन साइड प्रूफ कर दिए तो क्या बच्चों सर्वांगसम होगा। पहले त्रिभुज का नाम है सी ओ डी, क्या नाम है सी ओ डी, दूसरे का नाम है ए ओ बी। तो लिखेंगे सी ओ डी सर्वांगसम है ए ओ बी। किसी एक त्रिभुज में क्या करेंगे बच्चों, मूव करके रीड करेंगे क्या क्या प्रूफ किया है। तो पहले प्रूफ किया बच्चों एंगल, फिर क्या प्रूफ किए साइड, फिर क्या प्रूफ किए एंगल। नीचे में बच्चों पहले एंगल प्रूफ किए, उसका साइड, फिर क्या एंगल। तो यहाँ पे हो जाएगा एंगल साइड एंगल से क्या होगा, दोनों त्रिभुज क्या होगा बच्चों सर्वांगसम हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे बच्चों बाई एंगल से दोनों त्रिभुज क्या होगा, सर्वांगसम हो जाएगा। बच्चों जो दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हुआ किसके according, by angle side angle. और सीपीसीटी से बच्चों ऊपर और नीचे का साइड क्या हो जाएगा, बराबर होगा। ऊपर में क्या हो जाएगा बच्चों ओ सी, नीचे में क्या हो जाएगा ओ ए, फिर ऊपर में ओ डी, नीचे में क्या हो जाएगा ओ बी, क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा। चाहे तो आप इसमें भी देख सकते हो बच्चों, इधर वाले में क्या है ओ सी है और इधर वाले में क्या है ए ओ है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं ओ सी इक्वल में ओ ए और साथ साथ हो जाएगा बच्चों ओ डी, यहाँ पे ओ डी और ओ बी क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा। तो लिखेंगे ओ डी इक्वल में ओ बी, यहाँ पे रीजन लिखेंगे by C P C T, by C P C T. इसी के साथ बस दूसरा क्वेश्चन क्या हो गया कंप्लीट हो गया। अब हम लोग स्टार्ट करेंगे बच्चों इसका पार्ट नंबर थ्री को। तीसरा पार्ट नंबर बच्चों सभी जो एंगल है क्या 90 डिग्री क्या करना है प्रूफ करना है। जो चारों एंगल क्या बच्चों आपस में 90 डिग्री पे क्या हो रहा है कट करो। उसके लिए को, कोई भी दो लगातार त्रिभुज को क्या करेंगे बच्चों कॉन्ग्रेंट कर देंगे। तो पहला ले लेते हैं बच्चों ओ ए बी या दूसरा ले लेते क्या ओ ए डी। या कोई भी दो लगातार त्रिभुज को क्या करना पड़ेगा कॉन्ग्रेंट करना पड़ेगा। तो पहले त्रिभुज का नाम है ओ ए बी, तो लिखेंगे बच्चों ओ ए बी, और जो दूसरा त्रिभुज हो जाएगा बच्चों उसका नाम ए डी। इसमें हम लोग क्या क्या प्रूफ कर दिए बच्चों, पहला तो क्या है साइड क्या है बराबर है क्योंकि वर्ग है, तो लिख देंगे यहाँ पे ए बी इक्वल में क्या हो जाएगा ए डी, और यहाँ रीजन लिख देंगे बच्चों ए बी सी डी एक क्या है वर्ग है, ए बी सी डी क्या है एक वर्ग है। उसके बाद ध्यान रखना बच्चों हम लोग जस्ट अभी प्रूफ किए कि ऊपर वाले में ओ डी है नीचे वाले में ओ बी क्या है बराबर है। जस्ट ऊपर वाले में प्रूफ किए बच्चों यहाँ पे दिखा देते हैं ओ बी इक्वल में क्या ओ डी प्रूफ किया, उसको क्या करेंगे यूज करेंगे। तो यहाँ पे लिख देंगे ओ बी इक्वल में ओ डी, और तीसरा जो प्रूफ किया बच्चों क्या कॉमन है, जो ओ ए जो साइड है दोनों त्रिभुज में आ रहा है तो लिख सकेंगे क्या कॉमन है। ओ ए जो साइड है क्या बच्चों कॉमन है, तो लिखेंगे ओ ए इक्वल में ओ ए, और यहाँ पे लिख देंगे सिद्ध किए हैं, सिद्ध किए हैं और यहाँ पे ओ बी क्या कॉमन है, कॉमन को बोलते हैं बच्चों उभयनिष्ठ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? उभयनिष्ठ। तो लिखेंगे उभयनिष्ठ। अब दोनों त्रिभुज क्या हो गया बच्चों? सर्वांगसम हो गया, तो लिख देंगे यहाँ पे त्रिभुज ओ ए बी सर्वांगसम का साइन बच्चों ओ ए डी, रीजन लिखेंगे बाई, तीनों क्या बच्चों साइड, ए बी साइड है, ए बी साइड, ए बी साइड है, तो क्या हो जाएगा बाई ट्रिपल साइड हो जाएगा। अब ट्रिपल साइड हो तो क्या हो जाएगा बच्चों, सीपीसीटी से एंगल वन और एंगल फोर क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा। तो यहाँ लिख देंगे एंगल वन इक्वल में एंगल क्या हो जाएगा फोर, और लिख देंगे by CPCT, by CPCT. और ध्यान रखना चाहिए लीनियर पेयर बनना, क्या बनना लीनियर पेयर। लीनियर पेयर में एक सीधी लाइन बनता है तो हमेशा जो दोनों कोण का एंगल जो होता है वह क्या होता है वन एटी होता है। तो यहाँ पे यूज कर सकते हो बच्चों angle one plus angle four equal में क्या हो जाएगा वन एटी, और इसका रीजन लिखेंगे जो रैखिक युग्म, और इंग्लिश में बोलेंगे बच्चों लीनियर पेयर। क्या बोलेंगे इंग्लिश में बोलेंगे लीनियर पेयर। एंगल वन और एंगल फोर क्या आपस में बराबर होता है, किसी एक को क्या कर देंगे बच्चों रिप्लेस कर देंगे, तो फोर को रिप्लेस कर देंगे एंगल वन के बराबर इक्वल में वन एटी। एंगल वन कितना बार बच्चों, एंगल वन जो दो बार, वन बार और वन बार कितना दो बार है वन एटी, तो एंगल वन यहाँ से निकल जाएगा वन एटी अपॉन टू हो जाएगा बच्चों नाइन्टी डिग्री। अब यहाँ पे क्या है बच्चों एंगल वन बता देते हैं, यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल से वन और थ्री क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा, और वर्टिकली अपोजिट एंगल से दो और चार क्या होगा बराबर हो जाएगा, क्योंकि जब दो लाइन आपस में कट करता है तो ऊपर वाला नीचे वाला एंगल बराबर होता है, राइट और लेफ्ट का एंगल क्या होता है बराबर होता है। किसके अकॉर्डिंग बच्चों, शीर्षाभिमुख के अकॉर्डिंग। तो यहाँ लिख देंगे कि कौन किसके अपोजिट है बच्चों, ध्यान रखना वन के अपोजिट क्या है थ्री है, दो के अपोजिट क्या है फोर है। तो इस बात को लिख देंगे। यहाँ पे लिखेंगे बच्चों एंगल जो वन है एंगल क्या है थ्री के बराबर है, और एंगल वन किसके बराबर नाइन्टी डिग्री, यहाँ हो जाएगा नाइन्टी डिग्री। रीजन यहाँ पे लिखना पड़ेगा वर्टिकली अपोजिट एंगल, और हिंदी में बोलेंगे शीर्षाभिमुख। क्या बोलेंगे हिंदी में बोलेंगे शीर्षाभिमुख। उसी तरीके से दो और चार क्या होगा बच्चों बराबर होगा, दो और चार एंगल क्या होगा बराबर होगा। दिखा देते हैं जो एंगल जो दो है और एंगल जो चार, यहाँ पर चार लिखा बच्चों, एंगल यहाँ पे चार है तो एंगल दो और चार क्या होगा बराबर होगा। तो यहाँ पे लिख देंगे इस बात को एंगल जो टू होगा एंगल फोर के क्या होगा बराबर होगा। ऑलरेडी एंगल वन एंगल फोर क्या बराबर है, एंगल वन अगर 90 डिग्री तो एंगल फोर भी क्या होगा 90 डिग्री होगा। यहाँ पे लिख देंगे एंगल वन इक्वल में एंगल फोर इक्वल में 90 डिग्री, और यहाँ पे हो जाएगा 90 डिग्री। इसी के साथ क्या हो जाएगा बच्चों चारों एंगल क्या होगा 90 डिग्री होगा। लिख देंगे रीजन यहाँ पे, उसी रीजन को क्या कर देंगे उतार देंगे, और इंग्लिश में लिखेंगे बच्चों वर्टिकली अपोजिट एंगल। इसके साथ हम कह सकते हैं एंगल वन टू थ्री फोर आपस में क्या होगा 90 डिग्री, जो कि प्रूफ करना था एंगल वन इक्वल में angle two angle three angle four क्या हो गया 90 डिग्री। यही क्या करना था बच्चों तीसरे पार्ट में प्रूफ करना था। बच्चों क्वेश्चन नंबर टू को समझने में आपको किसी भी प्रकार का डाउट हुआ है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना चैनल को ना भूले, साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। आप लोग का कमेंट ही बच्चों हम लोग क्या करता मोटिवेट करता वीडियो बनाने के लिए। Thank you.